How to fix Windows 11 your connection is not private problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा, अगर आपको विंडोज़ के अंदर पे ऐसा कोई प्रॉब्लम आ जाते है जिसमें आपको बता दें कि your connection is not private, तो यहाँ पे दोस्तों प्रॉब्लम को जो है आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको उसी के रिगार्डिंग पे सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। ठीक है, वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देखिए, जो भी सॉल्यूशन है उसको फॉलो कीजिए, सॉल्व हो जाएगा आपका प्रॉब्लम। क्योंकि दोस्तों गूगल क्रोम के अंदर पे बेसिकली ऐसा प्रॉब्लम आ जाते हैं जब आप कोई ब्राउज़र में जाके ब्राउज करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों क्या सॉल्यूशन करना है, कैसे सॉल्व करना है प्रॉब्लम को, वो सब कुछ आपको वीडियो पे देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली वीडियो के साथ शुरू से लेकर अंत तक बनिए और साथ ही साथ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। दोस्तों चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले यहाँ आपको क्या करना होगा, ठीक है, अगर ऐसा कोई प्रॉब्लम आ जाते तो आप जाइए दोस्तों अपने क्रोम की ब्राउज़र के अंदर पे, क्योंकि बेसिकली ये जो प्रॉब्लम है वो आपको इसके अंदर पे होगा। ठीक है, तो थ्री डॉट्स में क्लिक करके आप यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है न्यू इनकॉग्निटो मोड। ठीक है, सो आप इसको अगर ऑन करके यूज़ करोगे तो आपका जो यहाँ पे ब्राउज़र होगा वो काफ़ी ज़्यादा जो है सिक्योर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे कोई भी आपका जो प्राइवेसी है वो लीक नहीं होते हैं। ठीक है, ये दोस्तों बिल्कुल सीक्रेट इंटरनेट आप कह सकते हैं अगर आप इसको यूज़ करते हैं तो। एक आ, <clears throat> तो ये जो मोड है इनकॉग्निटो मोड, ठीक है, तो आप इसको यूज़ कीजिए यहाँ पे। अगर आपका यहाँ पे कनेक्शन प्राइवेट नहीं है, ऐसा कुछ बता रहा है कोई ब्राउज़र यूज़ करते वक्त अगर ऐसा कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो आप दोस्तों यहाँ पर इस मोड को यूज़ करके देखिए। ठीक है, यूज़ करने के बाद में दोस्तों आप इसे क्लोज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो सबसे पहला तो दोस्तों यही चीज़ आप कर सकते हैं। अभी दूसरा यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, अगर ऐसा कोई प्रॉब्लम आ जाते हैं तो आप सिंपली जाइए कंट्रोल एच पर क्लिक कीजिए अपने ब्राउज़र में। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मिलेगा क्लियर ब्राउजिंग हिस्ट्री, तो डायरेक्टली जाके आपको अपना जो ब्राउजिंग हिस्ट्री है उसको क्लियर कर देना है। ठीक है, कई बार ब्राउजिंग हिस्ट्री क्लियर नहीं होने की वजह से भी ऐसा प्रॉब्लम आते हैं, तो आपका जो ब्राउजिंग हिस्ट्री है उसको भी एक बार क्लीन करके देखिए। उसके बाद दोस्तों ट्राई कीजिए, तो यहाँ पे दोस्तों प्रॉब्लम सॉल्व हो जाना चाहिए। अगर सॉल्व हो जाते हैं तो ठीक है, अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो फिर दोस्तों यहाँ पर आपको नेक्स्ट सॉल्यूशन फॉलो करना होगा। ठीक है, जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे वीपीएन यूज़ कर सकते हैं।
वीपीएन यूज़ करने से भी दोस्तों आपका ये जो प्रॉब्लम है यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। तो अगर दोस्तों आप ऐसा वैसा कोई ब्राउज़र में जाके आप या फिर कोई वेबसाइट ऐसा में जाके आप ब्राउजिंग कर रहे हैं तो दोस्तों उसमें आपको ये प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। तो आपका जो यहाँ पे सेफ ब्राउजिंग है उसको भी आप बंद कर सकते हैं, ठीक है, उसको भी आप बंद कर सकते हैं सेफ ब्राउजिंग को। तो दोस्तों यहाँ पे जो सेफ ब्राउजिंग है उसको बंद करने के लिए आपको जाना होगा, थ्री डॉट्स में क्लिक करना होगा, ठीक है। वहाँ पे क्लिक करके आपका सेटिंग्स को ओपन कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको मिलेगा सिक्योरिटी, ठीक है, प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी। उसमें जाने के बाद में दोस्तों आपको मिलेगा कुछ इस तरीके का ऑप्शन। सो यहाँ पे आपको सिक्योरिटी पर ही क्लिक करना है दोबारा से, एंड देन जो प्रोटेक्शन है यहाँ पे, ठीक है, जो प्रोटेक्शन लगा हुआ है उसको बंद कर देना है। नो प्रोटेक्शन को आप सेलेक्ट करके इसको जो है बैक कर लीजिएगा, ठीक है, नो प्रोटेक्शन। उसके बाद में दोस्तों आप कोई भी ब्राउजिंग यहाँ पे कर सकते हैं, कोई भी वेबसाइट में जा सकते हैं दोस्तों, कोई प्रॉब्लम कोई दिक्कतें आपको नहीं होगा, ठीक है। सो कई बार दोस्तों कुछ वेबसाइट में जाने से आपको ऐसा प्रॉब्लम होते होंगे कि प्राइवेट नेटवर्क चाहिए होता होगा, ठीक है। सो आपको बेसिकली यही करना है एंड देन आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा और आप ब्राउजिंग कर पाओगे। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं आप इस प्रॉब्लम को। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.